दोस्तों, आज के मौजूदा समय में यंग लोग भी आए दिन हार्ट अटैक के कारण अपनी जान गंवा रहे हैं। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि कई सारी यंग सेलिब्रिटीज भी हार्ट अटैक से अपनी जान गंवा चुके हैं। ऐसे में हम सभी लोगों को सचेत रहने की जरूरत है। हमें अपने डेली रूटीन को हेल्दी रखने की आवश्यकता है। खान पान पर अच्छे से ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके अलावा आज मैं आप लोगों के साथ हार्ट अटैक से बचे रहने के लिए, दिल को तंदुरुस्त रखने के लिए, हेल्दी रखने के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव आयुर्वेदिक नुस्खा शेयर करने वाला हूं। यह रेमेडी पूरी तरह से दोस्तों आयुर्वेदिक है। इसमें इस्तेमाल की जाने वाली सारी ही औषधियां आपको आपके किचन में आसानी से मिल जाएगी। अगर कोई चीज घर पर ना मिले तो आप आसपास के किराने की दुकान से खरीद कर ला सकते हैं। देखिए, अगर खून गाढ़ा होने की समस्या है तो कई रोगों को ये जन्म देता है। जी हाँ, खून का गाढ़ा होना अच्छा नहीं होता दोस्तों। इससे ब्रेन स्ट्रोक और हार्ट अटैक आ सकता है। शरीर तभी सही से अपना काम करता है जब शरीर के सभी अंगों में पर्याप्त रूप से ऑक्सीजन पहुंचे। यह ऑक्सीजन शरीर के सभी हिस्सों में खून ही है जो पहुंचाता है। तो यदि आपका खून ही गाढ़ा हो जाएगा तो आपको कई समस्याएं हो सकती है, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, इसके अलावा कई बीमारियां हो सकती है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके शरीर का खून गाढ़ा हो चुका है? इसके कुछ सिम्टम्स हैं, लक्षण हैं जो शरीर में खून गाढ़ा होने पर दिखते हैं। तो खून गाढ़ा होने के लक्षण क्या हैं, जरा वो देख लीजिए। चक्कर आना, पीरियड्स के दौरान ज्यादा ब्लड का फ्लो होना, सिर में हमेशा दर्द रहना, हाई ब्लड प्रेशर होना, त्वचा में खुजली होना, देखने में परेशानी महसूस करना यानी धुंधलापन, आर्थराइटिस और गाउट की समस्या होना। इस तरह के सिम्टम्स अगर आपके शरीर में लगातार बहुत टाइम से दिख रहे हैं तो एक बार खून का जांच जरूर करवा लीजिए। जिन लोगों को हार्ट की बीमारी है उनके लिए खून का गाढ़ा होना नुकसानदायक हो सकता है। दिल में मौजूद महत्वपूर्ण ब्लड वेसल्स में यदि ब्लड क्लॉट बनने लगे तो हार्ट अपना ठीक से काम नहीं कर पाएगा, जिससे हार्ट अटैक आ सकता है। खासकर जिन लोगों को मोटापा है, हाई बीपी की समस्या है, डायबिटीज है, उनके लिए दिल का हेल्दी होना बहुत ही जरूरी है। अगर आप चाहते हैं हार्ट को हमेशा तंदुरुस्त रखना, खराब कोलेस्ट्रॉल से बचे रहना और हार्ट अटैक से हमेशा के लिए बचे रहना, तो आप खून को पतला करने वाले नुस्खे आजमाइए। आज मैं आपको ऐसे नुस्खा बताने वाला हूं जिससे आप गाढ़े खून को पतला कर सकते हैं। हालांकि अगर आपका खून पहले से पतला है तो इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला, लेकिन हाँ, अगर खून गाढ़ा हो चुका है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ गया है खून में या फिर ट्राइग्लिसराइड बढ़ चुका है तो उसमें बहुत फायदा करेगा। आपको मैं यहाँ पर तीन ऐसे नुस्खे बताने वाला हूँ, इनमें से कोई सा भी एक या फिर दो नुस्खे का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इससे आपका गाढ़ा खून पतला होगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, साथ ही नसों में ब्लॉकेज है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो उसे ये कम करेगा, नसों को शुद्ध करने का काम करेगा और आपको हेल्दी रखेगा। अगर आपको डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर की समस्या है, गठिया अर्थराइटिस की समस्या है या फिर चक्कर आते हो, है ना, वेरिकोज वेंस की समस्या हो गई हो तो इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले रेमेडी हम जो बनाएँगे दोस्तों वो है अर्जुन की छाल का काढ़ा। देखिए, अर्जुन की छाल के बारे में आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम में बहुत ही अच्छे से बताया गया है। अगर खून से संबंधित कोई भी समस्या हो ना, आपको हाई बीपी की समस्या हो, दिल से संबंधित कोई भी रोग हो, तो आपको अर्जुन की छाल की काढ़ा ज़रूर पीना चाहिए। अर्जुन की छाल का काढ़ा पिएंगे ना दोस्तों, इससे आपके शरीर को कोई नुकसान नहीं होगा। अगर आप हेल्दी भी हैं, अगर आपके शरीर में कोई बीमारी नहीं है, तो भी आप अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इससे आपको लंबी आयु मिलेगी और आपके नसें हेल्दी रहेंगी। तो अर्जुन की छाल देखिए इस तरह का दिखता है। ये औषधीय गुणों से भरपूर होती है। यह शरीर के अंदर वात, पित्त और कफ तीनों को बैलेंस करती है। ये खून को प्यूरिफाई करती है, शरीर के सारे टॉक्सिन्स को दूर करती है। यह नसों के ब्लॉकेज को खोलने का काम करती है, हार्ट को हेल्दी रखने का काम करती है। यह हमारे जोड़ों में होने वाले दर्द को भी दोस्तों दूर करती है, शरीर में होने वाली सूजन को दूर करती है। अर्जुन की छाल आपको कहीं भी आसपास के आयुर्वेदिक की दुकान में मिल जाएगी। ये बहुत ही सस्ता होता है, ये ज़्यादा महंगा नहीं होता है। अब अर्जुन की छाल तो आप ले आएंगे, इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये भी जान लीजिए। अर्जुन की छाल आपको दोस्तों दो फॉर्म में मिलेंगे। इस तरह लकड़ी फॉर्म में मिलेगा, इसे आपको घर पर ही पीसना होगा, या फिर इस लकड़ी का हम काढ़ा बना सकते हैं, या फिर अर्जुन की छाल का पाउडर भी बाजार में मिल जाता है। इस तरह का अर्जुन की छाल का पाउडर किसी भी अच्छी कंपनी का ले आएगा। अर्जुन की छाल का किसी भी रूप में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें इसका काढ़ा बनाना है, कैसे करना है आइए जानते हैं। अर्जुन की छाल की तासीर की बात की जाए तो तासीर इसकी ठंडी होती है। अर्जुन की छाल के उपयोग के बारे में बात की जाए तो इसका काढ़ा आप किसी भी मौसम में बनाकर पी सकते हैं। गर्मी, बरसात या फिर ठंड के मौसम में, किसी भी मौसम में इसका काढ़ा बनाकर पिया जा सकता है, कोई नुकसान नहीं है। तो अर्जुन की छाल का काढ़ा यानी चाय बनाने के लिए आपको एक गिलास पानी में एक छोटी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर डाल देना है, या फिर 10 ग्राम अर्जुन की छाल की लकड़ी पानी में डाल देना है और इस पानी को लगभग 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच में पका लेना है। अगर आप अर्जुन की छाल की लकड़ी का प्रयोग कर रहे हैं तो एक गिलास पानी की जगह डेढ़ गिलास पानी इस्तेमाल कीजिएगा और इसे लगभग 10 से 12 मिनट तक अच्छे से उबालिएगा। अगर पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक गिलास पानी में एक छोटी चम्मच डालिएगा और इसे लगभग 5 से 6 मिनट तक गर्म होने के बाद इसे छान लीजिएगा और जब ये थोड़ा गुनगुना रह जाए तो इसमें शहद या फिर गुड़ मिलाकर इसे आप पी सकते हैं। अगर डायबिटिक पेशेंट अर्जुन की छाल का काढ़ा पीना चाहते हैं तो, तो बगैर शहद का, बगैर गुड़ का लेना है। दोस्तों, इस काढ़े का सेवन आप दिन में कभी भी कर सकते हैं। सुबह नाश्ता करने के बाद इसे ले सकते हैं, दोपहर के खाना खाने के एक घंटे के बाद इसका सेवन कर सकते हैं, या फिर रात के खाना खाने के डेढ़ से दो घंटे के बाद भी इसका सेवन कर सकते हैं। आप चाहें तो अर्जुन की छाल का जो पाउडर है इसका सेवन आप दूध के साथ भी कर सकते हैं। एक गिलास दूध में एक छोटा चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर डालिए, इसे उबाल लीजिए और रात को सोने से पहले पी लीजिए। दूध के साथ या फिर पानी के साथ, दोनों ही चीजों के साथ इसका सेवन किया जा सकता है। दोस्तों, जिनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और थोड़ा भी पैदल चलने पर सांस फूलने लगती है, उन्हें अर्जुन की छाल की चाय अवश्य पीनी चाहिए।
अर्जुन की छाल नसों में जमने वाले कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को कम करती है। इससे दिल तक खून पहुंचाने वाली जो धमनियां होती हैं ये अच्छे से काम करने लगती है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि कोलेस्ट्रॉल या फिर ट्राइग्लिसराइड का ज्यादा बढ़ना दिल के लिए घातक हो सकता है। इससे कई बार हार्ट अटैक आने का भी खतरा रहता है। तो ऐसे मरीजों को रोज अर्जुन की छाल का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में अवश्य करनी चाहिए, मतलब दूध या पानी के साथ। इसके अलावा कैंसर या फिर दिल से संबंधित कोई भी रोग हो, शुगर बढ़ा हो, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो, तो इसके लिए अर्जुन की छाल बड़े ही काम की औषधि है। आप इसका इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। अब जानते हैं दूसरे नुस्खे के बारे में। तो यहाँ पर दूसरा नुस्खा बनाने के लिए आपको दो चीजों की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन आज मैं जो आपको तरीका बताने वाला हूँ ये तरीका बहुत ही कमाल का है। इसका सेवन आपको सुबह सुबह नाश्ते में करना है। दोस्तों, लहसुन के अंदर एलिसिन पाया जाता है और अदरक के अंदर पाया जाता है जिंजर ऑयल। ये दोनों ही चीजें हमारे ब्लड को पतला करती है, खून को पतला करती है, इन्फ्लामेशन यानी सूजन को दूर करती है, आर्टरी को क्लीन करती है और गाढ़े हो चुके खून को पतला करती है। आप सब्जियों में डालकर कितना भी इसका इस्तेमाल कर लें, इसका पूरा फायदा नहीं मिल पाता। आपको इसके पूरे फायदे लेने के लिए इस तरह आप जरूर इस्तेमाल कीजिएगा जैसा मैं आपको बता रहा हूं। हाँ, इसके लिए आपको क्या करना है, तीन से चार छिली हुई लहसुन की कली लेनी है। इसके अलावा इसके अंदर लेना है आधा इंच के बराबर अदरक का टुकड़ा। आपको लहसुन और अदरक को किसी चीज से कूट लेना है, इसकी चटनी बना लेनी है और आप चाहें तो इसमें एक हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मिर्च मिला देने से क्या होगा, इसका स्वाद काफी अच्छा हो जाएगा और हरी मिर्च खाना भी हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। आपको इसकी चटनी बनाकर रोटी के साथ खाना है। आप चाहें तो स्वाद के लिए इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, काला नमक या फिर सेंधा नमक जिसे रॉक सॉल्ट कहते हैं, इसका इस्तेमाल कीजिएगा। घर पर जो हम सोडियम वाला नमक इस्तेमाल करते हैं इसका इस्तेमाल हम्म, कीजिएगा। आप चाहें तो आ, स्वाद को अच्छा करने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, ये चटनी जो है ना बहुत ही स्वादिष्ट है, आप इसका सेवन जरूर कीजिएगा। यह एक ऐसा पावरफुल चटनी है जो आपके ब्लड को पतला करेगा, हार्ट को हेल्दी रखेगा, खराब कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर कर देगा। इस पावरफुल चटनी का इस्तेमाल आपको रोजाना करना है, लाइफ टाइम कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता। दिन में दो बार भी कर सकते हैं, कभी भी इसका सेवन किया जा सकता है। ये दोनों ही चीजें नेचुरल तरीके से आपके खून को पतला करती है। अब जानते हैं दोस्तों तीसरे नुस्खे के बारे में। इसके लिए क्या करना है, तीन से चार तुलसी के पत्ते लेने हैं और लेने हैं तीन से चार काली मिर्च के दाने। आप इन पत्तियों को कूट लीजिए, साथ ही काली मिर्च के दाने को भी कूटकर इसका पाउडर तैयार कर लेना है। ध्यान रखिएगा, आपको काली मिर्च का पाउडर बाजार से नहीं लाना है, इसे कूटकर ही इस्तेमाल कीजिएगा, है ना। और एक पैन में आप एक गिलास पानी डाल दीजिए और गैस पर हल्की आंच पर चढ़ा लीजिए। उसके बाद कूटा हुआ तुलसी के पत्ती और काली मिर्च के पाउडर को इस पानी में ऐड कर दीजिए और इसे लगभग चार से पांच मिनट तक उबलने के लिए छोड़ दीजिए।
जब ये उबल जाए तो आपका काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ही आसानी से बनाना। और इसका इस्तेमाल आपको बगैर छाने करना है ना, छानना नहीं है। इसका सेवन कभी भी दिन में कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच शहद भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डायबिटिक हैं तो शहद का इस्तेमाल ना करें। आप इस तुलसी के पत्ते और काली मिर्च के जो काढ़े का सेवन करेंगे ना, तो इससे दोस्तों आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी, खून भी पतला होगा, नसों में जमे कोलेस्ट्रॉल को क्लीन करेगा, ब्लॉकेज को हटाएगा, ब्लॉकेज साफ हो जाएगी। इसके अलावा सर्दी खांसी जुकाम है, लंग्स में अगर कफ जमा हुआ तो इसे भी निकालने का ये काम करता है। तो दोस्तों ये तीनों ही नुस्खे बहुत ही कमाल के हैं। तीनों में से किसी एक या फिर दो नुस्खे का इस्तेमाल आप रेगुलर कर सकते हैं और आप नसों से संबंधित रोग, दिल से संबंधित रोग और गाढ़े खून की समस्या से, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।